हेलो फ्रेंड्स आज हम 2017 तचेस ये कोरियन मिस्ट्री धिलर मुई एक्स्प्रेंट करने वाले है इस मुवी में एक बुड़े लाइनलोड के बिल्डिंग से एक लड़की गायब हो जाती है इसी शहर में एक सिरेल किलर भी है तो इस लड़की को बचाने के लिए ओल्ड डिटेक्टिव के साथ मिलकर ये सिरेल किलर की हंड पर जाते है बहुत इंटरस्टिंग है मुवी है तो चले इसका इस्प्रेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती और हमें दीखता है कि सिरेल किलर एक बुड़े आदमी को मार देता है यहाँ पर वो इस तरह से सब चीज़े रखता है कि लोगों को लग है कि इसकी नैचरल डेत हुई है इसके बाद हम अमरे मेन क्यारेक्टर दीउक को देखते है यह एक बुड़ा लैंडलोड है यहाँ केला ही रहता है इसे डाइविड इस भी है और लोगों के साथ वो अच्छे से बढ़ता हुँ नहीं करता किसी से भी अच्छी बात हो कर ले इससे हो इनी सकता इसके आसपेस के लोग कोई भी इसके खिलाफ में चाते पूरे सिप्ती में इसके बहुत सारी प्रपर्टीज है जिसको रेंड करता है इसके बाद हम देखते है कि डेवट अपने एक टेनेंट के पास आया है ये भी एक बुड़ा ही आदमी होता है जिसका नाम होता है चाओ चाओ ने 2-3 महिनों से रेंट पेनी किया होता है तो देवग उसे अब मांग रहा होता है चाओ कहता है कि मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ वो ज़रा बिमार है इसलिए ओ दे नहीं पा रहा है देवग कहता है कि कुछ भी करो पर मुझे रेंट मिल जाना चाहिए तुम तुम्हारे संसे क्यों ने मांग दे वो तो अमेरिका में है तुम उससे पैसे मांग सकते हो यह हम देखते है कि चाओ के साथ उसके कुछ कोवरकर्स है यह बिमार है तो इसे मिलने के लिए वो आई है देवग बहुत स्टिकली बात कर रहा हूथा तो यह कहती है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो रेंटी तो बागी है न वो तुमें दे देगा देवग कहता है कि तुमें इतनी सिंपती आ रही है तो तुम क्यों ने देती है इसके बाद देवग वहाँ से चला जाता है वो आगे सिटी में आता है तो ब्रीच के पास पुलिस को डेट बॉड़ी मिली हुई होती है वहाँ बहुत सारे लोग होते है और देवग ये देखने के लिए जाता है यहाँ पर उसे एक लड़गी दिखती है यह भी उसकी बिल्डिंग में रहती है यह उसे भी रेंट मांगता है यह हमारे मेन करक्टर है और इसका नाम होता है सू सू कभी भी रेंट टाइम पर नहीं देती इसी वज़े से देवग उससे अब मांग रा होता है देवग को उसका नाम ही पता नहीं होता वह हमेचा उसे अपार्मेंट 205 ही बुलाता है इसके बाद सू केती है कि वो जल्दी से pay कर देगी और वहाँ से चली जाती है सू clothing की factory में काम करती है और दिल की बहुत ही अच्छी होती है उसकी cover कर जो जरा बुड़ी होती है तो उसे rest मिल सके इसके इसके लिए उसका काम भी वो कर डालती है इसके बाद हम देखते है कि city में और एक बुड़े आदमी की death हो चुकी है नेकसिन में देख city में एक shop पर आता है ये भी shop वो ही own करता है और इसने मीन को rain पर दिया है देख मीन को पसंद करता है तो उससे बहुत अच्छी से बात करता है में उसे welcome करती है और उसे sandwich भी offer करती है ये बुड़ा है तो ये sandwich खाने से उसे तकलिफ होती है पर फिर भी ये sandwich ले लेता है यहाँ पर हम देखते है कि एक बुड़ा हाद में आता है उसके साथ उसकी wife होती है जो wheelchair में है ये देखकर मीन देख से कहती है कि कितनी fortunate है इसका पती इसका कितने सालों से खायाल रग रहा है इनकी जोड़ी बहुत ही romantic है देख कहता है कि उसकी life कितनी खराब है उसे उसका ध्यान रगना पड़ता है देख कितना भी control कर ले पर जिस तरीके से है उसी तरीके से बाते करता है तो control नहीं कर पाता जो body city में मिली थी ये देखक की ही एक building से मिली है पुलिस से जब देखक बात करता है तो उन्हें लगता है कि ये natural day थे रात में देखक जब घर पर आता है तो फिर से चाव से मिलने के लिए आता है वो देखता है तो चाव बहुत सारा खाना उसने लाया होता है चाओ रूम में आता है तो उसके हाथ में बेर वेग रहा होती है देव कहता है कि तुम मेरे रेंट पे नहीं करते और अब तुम मजे कर रहे हो पार्टी कर रहे हो चाओ कहता है कि मेरा पुराना फ्रेंड यहां रहा है यह पुलीस में हुआ करता था देवक को बिलीव नहीं होता कि चाव डिरेक्टिव था चाव कहता है कि हमेशा से में कल्पीट को ढूणने के लिए कुछ भी कर सकता था अब उसे लग रहा है कि जो ओल्ड मैन मर रहे है ये सब सिरियल किलर का काम है तीस साल पहले इसी तरीकी का केस उन्होंने हैंडल किया था और ये पैटर्न में आप हो रहा है पहले तीन ओल्ड मैन मरेंगे और इसके बाद लड़किया मरने वाली है चाव कहता है कि हम सब बुड़े लोग चर्च जाते है वहाँ पर दो-तीन दिनों से मुझे एक होमलेस बुड़ा आत्मी दिखनी रहा सिरियल किलर हमेशा उन्हीं लोग को टार्गेट करता है जिनके आगे पीछे कोई नहीं है इसे लग रहा है कि अब वो मर गया होगा दियोक उस पर जादा भेलिव नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इसी बिल्डी में सू भी रहती है सू अपनी फ्रेंड के साथ बात करी होती है उसके पास इस मन के रेंड के लिए भी पैसे नहीं है उस सारे पैसे अपनी मदर को भेज देती है उसकी roommate उसे कह रही होती है कि तुम ऐसा मत किया करो तुम सारे पेसे अगर तुम्हारी मदर को दे दोगी तो तुम्हें क्या रहेगा ये सब देवक बाहर से जाते जाते सुनता है रात में हम देखते है कि चाओ का murder हो जाता है सुबा फिर से देवक को सू दिखती है उसे कहता है तुम हमेशा तुम्हारी roommate के साथ ही रहती हो अब मैं rent बढ़ाने वाला हूँ ये मना करे होती है और वहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में ये फिर से चाओ को देखनी के लिए जाता है इसी वज़े से चाओ ने suicide कर ली होगी ये बाते सब लोग सुन रहे होते है चाओ को ही सब लोग अब blame करने लग जाते है देवक हमेशा जिसमें इसमें खाना खाता है वहाँ जब वो जाता है तब उसे खाना देने से मना कर देते है सब देवक पर बहुत ही गुसा है वो मीन के रेस्टोरन में भी आता है पर आज रेस्टोरन बन होता है सुक अपने बॉस के बास जाती है और उससे कुछ advance मांगती है उसने सब पैसे अपनी मदर को भिज़ दिये है उसका बॉस उसे मना कर देता है इसके बाद वो देवक के पास आती है देवक को कहती है कि अब वो रेंड पै नहीं कर पाएगी वो घर खाली कर देने वाली है देवक से deposit लेकर वो चली जाएगी देवक को लगता है कि चाउने suicide कर ली है तो ये भी उसे ही दोज दे रही है यह उसे पूछ लेता है, सुकेती है, यह मुझे पता है कि तुम्हारी वज़े से ऐसा नहीं हुआ है, हम सब को पता है कि तुम रव बोलते हो, पर तुम दिल के साफ हो, कोई रेड ने देबाया, इसी वज़े से किसी को भी तुमने घर से बाहर आज तक नहीं निकाला है, इस इसे पता ही नहीं है कि चाउ मर चुका है देध को से सब कुछ सम्जाता है यह जो आदमी है यह हमारा और एक main character है इसका नाम होता है पार्क चाउ बात कर रहा था कि उसे मिलने के लिए उसका friend आने वाला है यह वही उसका friend है पाक भी detective ही था पाक को जब मालूम होता है कि चाओ ने सुसाइट कर ली है तो वो बिलिव नहीं कर पाता वो देवक से कहता है किसा हो इनी सकता चाओ से मिलने के लिए बहुत सालों बात उसका बेटा आने वाला था वो अब सुसाइट क्यों करेगा इसे पक्का मालूम है कि चाओ का मर्डर हुआ है रात में शू घर पर आती है तो उसके रूमयट का मर्डर हो चुका होता है यह बहुत डर जाती है और पुलिस को कॉल लगा रहे होती है पर तभी हमें दीखता है कि उसके पीछे सिरिल किलर है ये बाहर जाने के लिए बहुत ही स्ट्रगल करती है पर ये किलर उससे ब्योश कर देता है देवक का रूम सूख के रूम के नीचे ही है उसे कोछ आवाजे सुनाए देती है तो वो देखने के लिए जा रहा होता है सुद दरवाजा खोलने रही तो अपनी चावी से ओख खोलना जाता है तब वहाँ आसपास के लोग उसे रोख लेते है वो कहते हैं कि तुम्हारी वज़े से चाव मरा है और रेन के लिए अब रात में भी तुम लोग को परेशान कर रहे हो यह वहाँ से उसे निकल जाने के लिए कहते है देवक भी चला जाता है नेक्स दिन देवक जब मिन से मिलने के लिए जाता है तो वहाँ डिरिक्ट्ट्व पार्क होता है देवक उसे बात ने करने होती पर पार्क उसके टेवल पर आकर बेट जाता है वो कहता है कि जिस तरह से 30 साल पहले मर्डर हो रहे थे उसी तरीके के मर्डर ये हो रहे है अब इस पैटन में एक लड़की मरने वाली है जिसके लॉंग हेर सुंगे द्योग को सू की याद आती है और वहाँ से चला जाता है जब वो फेर से सू के रूम में चेक करने के लिए जा रहा होता है तो वहाँ एक लड़का होता है जो जबरदस्ती अंदर गुसरा होता है द्योग जब इसे स्पोट कर लेता है तो वहाँ से भागने लग जाता है देवक भी अपने स्कुटी पर उसका पीछा करता है इसके पीछे-पीछे आ गया जाता है तो एक दंडे से देवक को बेहुश कर देता है ये एक गली गुंडा है तो उसकी गैंग वो लेकर आता है देवक से सब पैसे वह रहा हो चीन देते है डिटेक्टू पार्क भी बुढा ही है और फिर भी इन से भीट जाता है सब को बहुत मारता है तब इस लड़के से पुछता है तुम वहाँ कर क्या रहे थे ये लड़का कहता है ये सू की फ्रेंड मेरी गल्ट्रेंड है वो एक-दो दूनों से मेरे फोन नहीं उठा रही ये इसके लिए वरिड था इसलिए घर में घुछ रहा था अब देवक और पार्क ये दोनों सू के घर में घुछ जाते है पार्क जब अपार्मेंट देखता है तो Siuk की फ्रेंड की बाड़ी फ्रीज में होती है देवक को यह देखकर बहुत ही सद्मा लगता है इसे लगता है कि यह Siu ही होगी पार्क उसे कहता है कि Siu की वहाँ बाड़ी नहीं है इसका मतलब है Siu अभी भी जिन्दा है देवक फिर पुलिस को कॉल लगा रहा होता है पर पार्क उसे रोक लेता है पार्क उसे कहता है कि Siu अभी भी जिन्दा है पर अगर हमने पुलिस को इन्वाल किया तो Siariel Killer जल्दी ही उसे मार देगा पार्क कहता है कि हम दोनों को मिलकर अब उसे ढूणना चाहिए देवक बहुत सालों से इस शेहर में रह रहा है तो उसे इस शेहर के बारे में सब कुछ पता है और पार्क डिरिक्टिव था तो इस दोनों मिलकर सिरियल किलर को ढूण सकते है चाओ ने इस सिरियल किलर की जो भी सब इन्वेस्टिकेशन की थी वो उसने एक नोट में रखी थी ये डोरबुक पार्क देखता है वहापस सब सस्पेक के नाम होते है राद में पार्क और देवक जब डिनर करते है तो देवक कहता है कि अगर में उसे देखा होता तो मैं अभी उसे मार डालता पार्क अब अपनी पिछली स्टोरी सुनाता है जब 30 साल पहले इस केस को इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तब उसने सिरियल किलर को देखा था वो कहता है कि गाड़ी में जाओ और उसका बॉस था बॉस जब इस किलर का पीछा करने लग गया तो किलर ने बॉस को इमार डाला पार्क जब आया तो उसने किलर को भागते वे देखा था सिर्फ किलर की आखे उसने देखी है पाक कहता है कि मैं सिर्फ उसकी आखों से उसे पहचान लोगा जाओ कि डायरी के सब सस्पेक्ट को इन्वेस्टेशन करने के लिए देवक और पार्क अब घुमते है दोनों जब मिन के रेस्टोरन में होते है तब पाक देवक से कहता है कि मिन को भी इस सिर्फ उसे मारने वाला था पर मिन वहाँ से भाग गई थी पाक कहता है कि इस बारे में बात करना उसके लिए हार्ड हो सकता है फिर भी पाक उससे बात करना चाता है पर देवक उसे वहाँ से उठा कर बाहर लेकर आता है यह जब बहार आते है तब डॉक्टर्स का कैम चल रहा होता है यहाँ पर एक बुड़ा डॉक्टर अपनी वाइब जो फिलचेर में है उसे लेकर यहाँ वॉलेंडियर करता है जब पार्क इसे देखता है तो यह कहता है कि बहुत सस्पीशेस है सीरियल किलर हमेशा इसे तरीके से वॉलेंडियर करते है इसे दूर से ही देखता है पर इसे लगता है कि यही सीरियल किलर हो सकता है इसके आखे चेक करते हैं और कहता है कि मैं आखों में आख डाल कर देखो तभी इस डॉक्टर की वाइब टॉयलेट कर देती है इसके आप कपड़े वेगरा डॉक्टर को ही चेंज करने पड़ेंगे तो उसकी वाइफ को लेकर वहाँ से चला जाता है सू अभी भी जिन्दा है और किड्नापर ने उसे एक बेस्मेंट में बान कर रखा है सू को उसने कुछ आईवीज भी लगाई है कुछ टीटमेंट सूपर चल रही है पाक का शाख 100% इसी डॉक्टर पर है यह देवक को कहता है कि मैं डॉक्टर को फॉलो करूँगा और तुम उसके घर में कुछ जाना देवक लॉक्ट समीथी होता है तो उसे घर में जाने में कोई प्रॉलम नहीं आती घर में जाकर डॉक्टर की वाइफ को देखता है चिलनाने की कोशिश करती है पर यह पूरी पैरलाइस्ट होती है यह कुछ भी बोल नहीं सकती घर जानते हुए बैक यार्ड में एक शेड देखता है शेड को खोलने की कोशिश करता है पर इसमें एडवांस लॉक होता है पाक डॉक्टर का पीछा कर रहा है पर डॉक्टर अब घर जाने के लिए रेडी हो जाता है पाक देख को कॉल लगाता है पर यह कॉल नहीं लगता पाक डॉक्टर का पीछा कर ही रहा होता है पर पहले उसने जुस लड़की को मारा था उस लड़के ने पूरी अब उसकी ग्याइंग लाई है वो पार को मारने वाला है पाक सब लड़कों से लड़ता है पर लास्ट में ये लड़का पाक के पेट में चाको गुसा देता है देवक डॉक्टर के घर पर दोर खोलने कोशिश कर रहा है पर ये कर नहीं पा रहा हुता तब ये डॉक्टर वहाँ जाता है ये उसे पुछता है कि तुम हो कौन देवक कहता है कि मैं सो को ढून रहा हूँ डॉक्टर उसे निकल जाने के लिखेता है देवक को सक जाता है कि यह पुलिस को क्यों नहीं बुला रहा उसे ये भी पुछता है कि इस शेड में क्या है डॉक्टर और देवक दोना लड़ाई करने लग जाते है तब वहाँ पार्क भी आ जाता है ये इंजोर्ड है पर इसने अब गन लाई हुई है ये डॉक्टर को एक जगा बेटने के लिखेता है देवक जब अंदर जाता है तो वहाँ ओपियम की बाग होती है याने कि ड्रक्स के ये पोधे होते है डॉक्टर अपने सफाई में कहता है कि प्लीज इसे पुलीज को मत बताना मैं मेरी वाइफ के लिए ये सब उगाता हूँ वो पैरलाइस्ट है तो उसे हेल्प की ज़रूरत है उसे में ड्रक्स देता हो तो उसे ज़रा रिलाक्स मेसूस होता है इस्टिकली एस अ मेडिसीन ही में यूज करता हूँ पाक को अभी भी बिलिव नहीं हो रहा यहाँ पर पाक एक मास्क देखता है यह डॉक्टर को मास्क पहनने के लिए कहता है डॉक्टर मास्क पहनने के बाद इसे 100% कन्फरम हो जाता है कि यही सिरियल किलर है पेशन्ट है और पुराना डिरिक्टिव है पर इसे भूलने की बिमारी है तो इस पर कोई भी बिलियू नहीं कर सकता देख अब होस्पिटल को कॉल करता है और पार के सन को भी कॉल लगाता है पाक को होस्पिटल में लेकर जाते अब देख से डॉक्टर बात करता है वो कहता है किलविस किसी को भी इसके बारे में पता ना मत देख भी कहता है कि किसी को भी पता नहीं चलेगा और वहाँ से चला जाता है चावने पाक को कहा था कि और एक बुड़ा आदमी है जिसको जर्च में धुनने पा रहा देवक उसका पता निकालता है और उसे धुनने के लिए जाता है उसकी घर पर उसकी डेड़ बोड़ी उसे मिलती है इस जगा पर देवक देता है कि ओल्ल मैन का डॉक भी मर चुका है इस डॉक के मुँए एक कपड़ा होता है देवक अपने ही बिल्ली में एक आदमी के लॉक बदल रहा था तभी उसने उसकी पैंड देखी थी यह फटी होई थी और उसी पैंड का कपड़ा इस डॉक के मुँए है यानि कि वही आदमी सिरियल किलर है यह जब देवक देख रहा होता है तभी और एक पुलिस ओफिसर इन्वेस्टेशन करते करते यहां आ जाता है देवक यहां से भाग जाता है पर पुलिस ओफिसर को पता है कि यह देवक ही था देवक अपनी बिल्डी में किलर के घर पर पहुँच जाता है यहाँ जाहकर सब और लोगों की तस्विर इसे मिलती है पुलिस भी पीछा करते करते यहाँ आ चुका है देवक नहीं मर्डर किये है ऐसा उसे लगता है और देवक को हैंकफ करता है देवक उस पर चीरता है पहले देखतो लो कि यहाँ आसपास क्या है देवक पर बिलिव करता है यहाँ जो आदमे रहता है यह रेलवे के हाँ काम करता है देवक इस पुलिस को समझाता है कि अगर दूसरे पुलिस को तुने बता दिया तो सूख खत्रे में आ सकती है हमें उसके killer को ढूणना है दूसरे पुलिस को ना बताते हुए ही अब वो इस railway की हा जाते है देवक को गाड़ी में बैटने के लिए केक कर यह पुलिस आगे चला जाता है देवक गाड़ी में नहीं बैटता और खुद ढूणने लग जाता है यह आब रुसेव आदमी मिल जाता है देवक पन्ना लेकर उससे कहता है कि इनोसंट मत बनो मुझे पता है कि तुमने इस सब लोगो को मारा है एक killer देवक को मारने लग जाता है पुलिस वहाता है पर पुलिस और इसकी भी fight होती है एक killer आगे निकल जाता है पुलिस बेहोस होता है पर देवक किलर के पीछे भागता है किलर रस्ते से जाही रहा होता है तभी एक गाड़ी उसे उडाक कर निकल जाती है देवक इस किलर के पास पोचता है यह मर रहा होता है तो मरते मरते देवक को बता कर जाता है कि और एक killer है जिसने ये सब किया है नेक्स दिन देवक पुलिस को बताने कोशिश करता है कि और एक serial killer है पर अब serial killer मर चुका है और पुलिस को बहुत ही complicated लगता है तो इस idea को drop कर देते हैं हम पता है कि मेन पर serial killer ने हमला किया था देवक जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि मुझे प्लीज उस हमले के बारे में पताओ वो उसे killer को पकड़ने में help कर सकती है मेन भी uncomfortable होती है पर बात करने के लिए राज ही हो जाती है यह कहती है कि जब उसने मुझे पकड़ा था तो मैं उसे देख नहीं पाई पर उसका strong smell मुझे आ रहा था उसके हाथ भी मुझे अजीब लगे जैसे उसकी छे उंगलिया हो अब देवक यहां से चला जाता है यह पार्क से मिलने के लिए hospital में आता है पार्क को ज़ादा कुछ याद नहीं है तो देवक प्रिटेंड करता है कि वो उसका friend चाओ है जाते जाते हो देखता है कि पार्क के रूम में fool है और यही fool उसने डॉक्टर के पास देखे यहाँ डॉक्टर पर उसे शक जाने लग जाता है पार्क अभे भी खहरा होता है कि डॉक्टर ही था जिसने इस सब murder किये थे अब देवक डॉक्टर के पास फोच जाता है वो डॉक्टर को कहता है कि मुझे चेक अप करवाना है डॉक्टर उसकी पर्स जब चेक कर रहा होता है तो देवक देखता है कि इसकी छे उंगलिया तो नहीं है पर इसकी उंगलियों पर एक मार्क है यानि कि डॉक्टर ने उसकी उंगली काट ली होगी डॉक्टर को एक अंफरंट कहता है डॉक्टर कहता है मुझे लगता है कि आप तुम जादा जीने नहीं वाले यानि कि डॉक्टर ही रियल सिरियल किलर था डॉक्टर देवक को बहुत मारता है उसके शेड में जहाओ ट्रक्स उगाता है उसमें और एक रूम होती है यहाँ पर सू भी है तो डॉक्टर सू के पास ही देवक को रखता है सू कुछ भी बोल नहीं पा रहे मैंने जब सूब को देखा, तो सूब भी मेरी वाइफ की तरह ही दिखती है, अब मैं इसके साथ रहूँगा मैं इसे लेने के लिए इसके घर पर गया था, पर इसकी फ्रेंड वहा के, तो मैंने इसके फ्रेंड को भी मार दिया हमने रेलवे में काम करने वाला सिरियल किलर देखा है यह सिरियल किलर और लोगों को मार रहा था डॉक्टर ने जिस तरीके से 30 साल पहले लोगों को मारा था यही पैटर्न वो फॉलो कर रहा था यह सिरियल किलर चाओ को मारने के लिए गया था तब ये डॉक्टर को इसने स्पोट किया था जब देवक और पूलिस इस सीरियल किलर को पकड़ने के लिए गए तो ये डॉक्टर ही था जिसने उसकी गाड़ी से सीरियल किलर को उड़ाया था डॉक्टर अपनी वाइफ को भी हाले कराता है वो अपनी वाइफ को मारने वाला होता है तभी पार्क वहाँ पहुच जाता है अब पार्क के पास रियल गन होती है डॉक्टर बिलिव नहीं करता कि पार्क के पास रियल गन है इस गन से पार्क डॉक्टर का कान उड़ा देता है इस रूम में डॉक्टर के पास एसीड है यह एसीड इन दोनों पर वो भेखता है पाक डॉक्टर पर जफख पड़ता है वो देव को कहता है कि सूख को लेकर तुम यहाँ से चली जाओ पाक और डॉक्टर दोनों फाइट करते डॉक्टर कहता है कि उस दिन यानि कि 30 साल पहले तो तुम कुछ भी कर नहीं पाये थे पाक के बॉस को डॉक्टर ने मार दिया था पर उस ताइम अगर पाक चाहता तो सिरियल किलोर को मार सकता था पर वो डर गया था यही चीज़ों से खाती थी और इसी वज़े से अपको जो भूलना जाता था यही रीजन था उसे अलजाइमर होने के लिए अब यह दोनों इस दुसरे को बहुत मारते है डॉक्टर पाक पर गोली चला देता है पाक वही गिर जाता है और डॉक्टर अब देवक के पीछे लग जाता है देवक एक कंस्ट्रक्शन साइट पर जाकर सू को छुपा देता है यहाँ पर यह दोनों बहुत फाइट करते है और डॉक्टर अब देवक को मारने वाला होता है पर पार्क वहाँ पोच जाता है यह इंचोरड है फिर भी डॉक्टर को बहुत मारता है डॉक्टर अब बहुष हो जाता है पार्क उसे जान से मारने वाला होता है पर देवक उसे रोक लेता है वो कहता है कि हमें इसे पुलिस में देना चाहिए हम अगर इसे मारेंगे तो हमें और उसमें कोई भी फरक नहीं रहेगा अब थोड़े दिन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जेल में है पाक 30 साल पहले कुछ करने पाया था पर वो अब खुश है उसने सही से बदलाब ले लिया है डेवक भी बहुत इंजोरोड हो चुका था तो होस्पिटल में है उसे देखने के लिए मिन और सू दोनों आई हुई है यह हमेशा से अकेल आई था पर अब इसे हेल्प करने के लिए सू और मिन ये दोनों है यही मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मूवी इस लेकर आता रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल नुटिफिशन आइकन दबना मिन मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी की साथ तब तक के लिए थैंक्यू और अब आपने आपका ख्याल रखिये